राधे राधे दोस्तों स्वागत है आपका चैनल को क्विधर्ट में कि आपको चाट खाना पसंद है और ऐसे भी चाट किसे पसंद नहीं होती है मुझे तो बहुत पसंद है जब भी जाती हूँ मार्केट या शादियों में चाट तो जरूर काती हूँ लेकि इसका जो स्वा निकार लिये हैं और ले लिया एक घहरा परतन इसमें हम इमली और खजूर को दोनों को मिक्स कर लेंगे और साथ में डाल देंगे उबलता हुआ एक कप पानी पानी हमें इतना लेना है कि हमारे खजूर और इमली अच्छे से सोख हो जाए ओपर तक भींग जाए इसे हम एक चाहें तो चीनी भी ले सकते हैं लेकिन चीनी से अच्छा होगा कि आप गोड लें क्योंकि गोड से हमारी चट्नी की थिकनेस अच्छी आती है और कलर भी बहुत अच्छी आता है और बंती भी जल्दी है यहाँ पर हम गोड को चॉप कर लेंगे अगर आपका गोड अच्छी दिन वगरा में रखकर किसी भारी चीज से बेल वगरा से फोड लें यहाँ पर मेरा गोड सॉप्ट है इसलिए जीली कट रहा है इससे क्या होगा गोड हमारा चट्नी में जल्दी खुल जाएगा और टाइम भी कम लएगा यहाँ पर हमने सारा गोड लगबग संदाए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मेरी चैनल को सपोर्ट कीजिएगा यहाँ पर हमने गोड सारा चॉप कर लिया है अब हम इसे साइट में रख लेते हैं और देखते हैं कि हमारी चट्नी कि जो इंब्ली औ खजूर हमने में बिंग गोया था डबल हो चुका है अब हम इसे ग्रैंडर में डाल लेंगे क्योंकि हमें इसे पीस नहीं अगर आप चाहें तो पानी भाध में भी डाल सकते हैं ऐसी पिष जाता है तो ऐसी पिस लें यहां हमारा पपिष चुका है इसे हम चल्नी में चांद लेंगे नीचे वही बर्त रख क जिसे हमें गैस पर रखना है इससे हमारा टाइम भी बचेगा और बर्दन भी कम होंगी और इसे चलनी में अच्छे से चानने के बाद में जो भी पल्प हमारा ग्राइंडर में चुपका हुआ रहे गया उसमें भी थोड़ा सा पानी डालकर इसी में मिला ले इससे हमारा प्रिच और वन टेबिल स्पून जीरा आप चाहें तो जीरा इसके पी कर सकते हैं अब इसमें डाल देंगे हैं चौप किया हुआ अपना सारा गोर जितना भी हमने चौप किया था यहां पर हमने बजन में गोर को 100 ग्राम लिया है मतलब 100 ग्रेम जैगरी ऐसे भी हम इसमें म करेंगे आज को तो हमारा गोर जो है वो जल्दी जल जाएगा और हमारी चटनी खराब हो जाएगी हम हमें इसे तब तक पकाएंगे लो फ्लेम पर जब तक यह गोर हमारा घुल नहीं जाता हमें इसे रेगुलर चलाती हुए जाना है वह तो गोर हमारा नीचे लग जाएग दीरे दीरे आप देखेंगे जैसे इसे गुर पिखलेगा इसमें थोड़ से जाग भी बनने लग जाएंगे और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा यहाँ पर हम दैगल चलाती जा रहे हैं यह देख साथ से आठ मिनिट के अंदर हमारा सारा गुर मेल्ट हो गया है और इसमें एक उपाल भी आने लग गया है जैसे इसे गुर मेल्ट हो रहा है देखेंगे जब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें थिकनेस नहीं आ जाती है दस मिनिट बाद हम देखते हैं कि हमारी चटनी थोड़ी सी थिकनेस ले चुकी है अब हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि यह ठंडी होने के बाद में और ज़्यादा गड़ी हो जाएगी हम अपनी गैस की फिलिप को बंद कर देंगे अब इसमें डाल देंगे कि समिस और खजोर की बीच मस्क मेलन सीट्स इससे थोड़ा रोयल लुक आता है हमारी चटनी में और जब थंडी हो जाएगी तो यह और अच्छी लगेगी देखने में अब इसे थंडा होने के लिए रख देते हैं जैसे ही थंडी हो जाएगी इसे किसी भी काँच के जार म इसे क्षिप को ही लेकिन है हेल्दी भी है क्योंकि इससे हमने खजोर से बना आए और खजोर की बेनीफिटत आपको सबको पता ही यह होगका कितना फैयंदे मन दो है और इसे हम इस्टोर भी करके रख सकते हैं किसी पी शाट के उपर डालें और एंजॉइ करें अगर आपक झाल झाल